हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं Aashish Kushwah आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं Embibe प्लेटफॉर्म पर। कैसी चल रही है आप सबकी तैयारी? जय हिंद, गुड इवनिंग। जल्दी से कमेंट करके मुझे बताइए कौन-कौन बच्चे हमारे साथ जुड़ चुके हैं, इस वक्त लाइव हैं। और जैसा कि आप लोग जानते हैं, मैं बायोलॉजिकल किंगडम आप लोगों को पढ़ा रहा था और उसमें मैंने आप लोगों का किंगडम मोनेरा फिनिश कर दिया है, किंगडम प्रोटेस्टा मैंने फिनिश कर दिया है और आज हम पढ़ने वाले हैं Kingdom Fungi. इसके बाद नेक्स्ट वीक में हम लोग जो है एनिमल किंगडम और प्लांट किंगडम को भी क्या करेंगे, कोशिश करके फिनिश कर देंगे। तो जल्दी से कमेंट करिए, क्या मैं आपकी कमेंट देख पा रहा हूँ? जल्दी से कमेंट करिए, ठीक है। उससे इंपॉर्टेंट बात, अगर अभी तक आप लोग Embibe की एप्लीकेशन यूज नहीं कर रहे हैं तो प्लीज Embibe की एप्लीकेशन यूज करिए। उत्कर्ष जी जय हिंद, शिवम मिश्रा जय हिंद, नोना गुड इवनिंग। तो मैं क्या कह रहा था, Embibe की एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए, क्योंकि Embibe की एप्लीकेशन पर आप लोगों को प्रैक्टिस के लिए मिलने वाली हैं ई बुक्स। ऐसी बुक्स जिनको आप मार्केट से परचेज करते हैं वो आपको यहाँ पर फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेंगी। मॉक टेस्ट आप यहाँ पर दे सकते हैं। और मान लीजिए साइंस या जीएस या मैथ, रीजनिंग, इंग्लिश, किसी सब्जेक्ट से रिलेटेड आपका कोई डाउट है तो वहां पर वीडियोस पड़ी हुई हैं, आप अपने कॉन्सेप्ट भी क्लियर कर सकते हैं। तो सभी मेरे प्यारे बच्चों को जय हिंद, सभी को गुड इवनिंग। तो चलिए क्लास स्टार्ट करते हैं और इस क्लास की पीडीएफ के लिए आप लोग हमारा चैनल टेलीग्राम पर जो है उसको ज्वाइन कर सकते हैं। क्या नाम है उसका? Embibe अचीव डिफेंस एग्जाम। यहां पर आप लोगों को क्लास की पीडीएफ्स मिलेंगी, क्लास की नोटिफिकेशंस मिलेंगी, एग्जाम की नोटिफिकेशंस मिलेंगी, क्विजेस मिलेंगे और बहुत सारा कंटेंट यहां पर अवेलेबल है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। कमेंट बॉक्स में इसका लिंक भी आ चुका है, जिसे टच करके आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाएंगे। तो आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं बायोलॉजिकल किंगडम में Kingdom Fungi, ठीक है, Kingdom Fungi. लेकिन जैसा कि आप लोग जानते हैं, हम लोग क्लास को शुरू करने से पहले जो है थोड़ा सा जैसा होता है ना, खाना खाने से पहले स्टार्टर मिलता है, वैसे क्लास को शुरू करने से पहले कुछ क्वेश्चंस दिए जाते हैं और ये देखा जाता है कि क्या बच्चे इन क्वेश्चंस के आंसर कर पा रहे हैं। आइए मैं पहला क्वेश्चन आप लोगों के लिए पढ़ देता हूं। Edible mushroom are the typical example of. तो पहला है फर्न, दूसरा ऑप्शन है फंगस, सी ऑप्शन है प्रोटिस्ट और लास्ट है जिम्नोस्पर्म। बताइए क्या आंसर होगा? तो उत्कर्ष बिल्कुल सही बोल रहे हैं, शिवम मिश्रा आपका भी आंसर बिल्कुल सही है, धनंजय कुमार आपका भी आंसर सही है। तो यहां पर हम क्या आंसर लगाएंगे? फंगस, बिल्कुल सही आंसर है आप लोगों का।
ठीक है, एक्सप्लेनेशन आप देख सकते हैं। ये जो खाने वाला मशरूम होता है, edible mushroom are the fleshy and edible fruit body of several species of macrofungi and they are consumed for the nutritional and medical benefits. समझ में आया आप लोगों को? ठीक है, रजनी शाह प्रणाम, कैसे हैं आप? चलिए एक क्वेश्चन और देखते हैं हम। ये है which of the them is not a fungi. इनमें से आपको देख के बताना है फंगी कौन सा नहीं है। तो पहला ऑप्शन है एस्परजिलस, दूसरा ऑप्शन है गोनियुलकस, माफ कीजिएगा गोनियुलकस, और थर्ड ऑप्शन है इसमें एग्रिकस, और लास्ट ऑप्शन है पेनिसिलियम। बताइए क्या आंसर होगा, जल्दी से कमेंट करके बताइए। धनंजय कह रहे नहीं, डी पेनिसिलियम जो है ये एक फंगी है जो कि एंटीबायोटिक बनाने के काम होती है, तो डी आपका आंसर नहीं होगा, आपका आंसर होना चाहिए बी। क्या होना चाहिए? गोनियुलक्स। क्या होना चाहिए था? गोनियुलेक्स, गोनियुलेक्स। ठीक है, तो देखिए यहां पर हमने मेंशन भी किया है, जो बच्चे ए आंसर दे रहे हैं ए आंसर नहीं होगा। Aspergillus is a fung is a fungus whose spore are present in the air we breathe but which does not normally cause illness. यानी ये जो फंगस होती है एस्परजिलस, इसके जो स्पोर्स होते हैं ये हवा में होते हैं, लेकिन अगर हम इन्हें इनहेल करेंगे, सांस लेंगे, तो ये हमें किसी भी तरीके की परेशानी नहीं देंगे। फिर है study of fungi is known as, तो यहां पर है फिजियोलॉजी, और उसके बाद फिजियोलॉजी के बाद यहां पर है फिरेनोलॉजी और माइकोलॉजी, और लास्ट में है Biology. बताइए क्या आंसर होगा इसका? तो मैं थोड़ा सा आप लोगों को इस पे बता भी देता हूं, आपके कुछ पॉइंट्स भी क्लियर हो जाएंगे। ह्यूमन बॉडी कैसे वर्क कर रही है, परफॉर्म कर रही है, human body how to work या फिर परफॉर्म, ठीक है, तो ये आ जाएगा हमारा किसमें, फिजियोलॉजी में आ जाएगा। इतनी बात समझ आ रही है? तो ये हमारा आंसर नहीं होगा। कई बच्चे इसका माइकोलॉजी आंसर दे रहे हैं, बिल्कुल सही दे रहे हैं प्रशांत, रजनी, उत्कर्ष, बिल्कुल आंसर सही है आपका, धनंजय, है ना। उसके बाद फिर मैं बात करता हूं फिरिनोलॉजी की। फिरिनोलॉजी की ये बताइए ये क्या है, ये क्या है? Study of conformation, study of conformation of, बताइए जल्दी से बताइए, study of conformation of skull, ठीक है, स्कल। इतना समझ में आया आप लोगों को? ठीक है, तो अब Biology तो आप लोग जानते हैं, जिसमें हम जीवों के बारे में जानते हैं, पढ़ते हैं। हाँ बिल्कुल प्रशांत, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, ठीक है।
अब हमारा क्या आंसर बचता है? हमारा सिर्फ एक ही आंसर बचता है जो कि होता है सी। तो आइए इसको सबमिट कर देते हैं। अब एक्सप्लेनेशन आपके सामने है, branch of science which deal with study of fungi is known as mycology. ठीक है, अब तीन क्वेश्चन हमने प्रैक्टिस कर लिया और मैंने यहाँ पे देखा कि सभी बच्चों के आंसर बिल्कुल करेक्ट करेक्ट आए हैं। अब हम स्टार्ट करने जा रहे हैं अपना चैप्टर जिसका नाम है Kingdom Fungi. यहां पर मैंने आपको एक थ्री डी एसिड दिखाया, आप गौर से देखिए इस थ्री डी एसिड को, देख सकते हैं आप इसे, देखिए यहां पर। अब ये जो है ये क्या है, ये आप लोगों को दिख रहे हैं मशरूम की तरह फंगी हैं। अब इसमें मैं आप लोगों को बता देता हूं, इसको आप रोटेट भी कर सकते हैं, आप चाहे तो इसे रोटेट करके ऐसे देख भी सकते हैं, इधर लाके इस तरीके से। तो यहां पर जो आपको कैप दिख रही है, आप देखिएगा आपको एक कैप दिख रही होगी, एक टोपी टाइप की दिख रही होगी, आप देख सकते हैं यहां पर ये जो टोपी टाइप की दिख रही है, ठीक है। और यहां पर इसके किनारे, जैसे मान लीजिए आपने एक, मान लीजिए एक अम्ब्रेला ले लिया, तो उसके चारों तरफ जो होता है इसको हम लोग क्या कहते हैं, गिल्स। समझिएगा इसको हम क्या कहेंगे, जो मैं येलो कलर से कर रहा हूं, क्या आप देख पा रहे हैं इसे, या मैं किसी और कलर से करता हूं, मैं इसे रेड कलर से करता हूं, फिर आपको ज्यादा दिखेगा। तो इस पोर्शन को हम क्या करेंगे, ये जो बाउंड्री है इसको हम गिल्स कहते हैं। समझ में आया? ठीक है, इसको और रोटेट करते हैं, है ना। और उसके बाद जो ये आपको कैप दिख रही है ना, ये जो कैप दिख रही है, ये ये कैप जो दिख रही है, ये कैप, इसको हम पीलियस कहते हैं, ठीक है। उसके बाद ये हमारा स्टाइप हो जाएगा, इतना इतना जो है ये हमारा स्टाइप होता है, आप इसे तना भी कह सकते हैं अपनी भाषा में समझने के लिए। और वोल्वा जो होते हैं वो यहां पर होते हैं छोटे छोटे। क्लियर हुआ आप लोगों को थ्री डी एसिड से? चलिए आइए अब हम इसके कुछ फैक्ट्स के बारे में जानते हैं, इसके कुछ फैक्ट्स के बारे में जानते हैं। तो सबसे पहले अगर आपसे पूछा जाएगा कि फंगी क्या है, तो ये यूकैरियोटिक है। इसका मतलब क्या हुआ, यूकैरियोटिक का मतलब कि इसके अंदर न्यूक्लियस होगा, इसके अंदर न्यूक्लियस वेल डेवलप्ड होगा। नॉन मोटाइल है, ठीक है, यानी इनके अंदर जो है किसी भी तरीके का मूवमेंट नहीं होगा। नॉन वैस्कुलर है। नॉन वैस्कुलर का मतलब यहां पर क्या होगा, नॉन वैस्कुलर का मतलब यह है कि इनमें जो है जो जाइलम होगा, जाइलम टिश्यू मैंने आप लोगों को पढ़ाया था, और एक टिश्यू मैंने आप लोगों को फ्लोएम पढ़ाया था, याद आ रहा है आप लोगों को? एक जाइलम पढ़ाया था और एक फ्लोएम पढ़ाया था, है ना। तो ये दोनों टिश्यू इसके अंदर, मैं इनको लिख के काट देता हूं, नहीं होंगे, ठीक है। जाइलम और फ्लोएम टिश्यू इसके अंदर नहीं होंगे। तो यहां पर जो ट्रांसपोर्टेशन होगा वो इंटरनल ट्रांसपोर्टेशन होगा। तो नॉन वैस्कुलर प्लांट जो होते हैं उनमें ट्रांसपोर्टेशन कैसा होता है, इंटरनल ट्रांसपोर्टेशन होता है।
इंटरनल ट्रांसपोर्टेशन होता है। इतना समझ में आ रहा है? अच्छा, हेट्रोट्रॉपिक का मतलब क्या है कि ये अपना खाना खुद नहीं बनाएंगे, यानी ये फोटोसिंथेसिस नहीं कर सकते हैं, यानी ये फोटोसिंथेटिक जीव नहीं होंगे, तो ये अपने खाने के लिए दूसरों पे डिपेंडेंट होंगे, ठीक है। उसके बाद अगर मैं फंगी की बात करूं तो ये कहाँ मिलेगी, तो ये बहुत सब जगह मिलती है, वाटर में भी मिलेगी, एयर में भी मिलेगी, सॉइल जो मिट्टी होती है उसमें भी मिलेगी, या फिर एनिमल और प्लांट्स के ऊपर भी मिलेगी। प्लांट्स के ऊपर ये मिलती है तो यहाँ पर क्या होता है कि रोग लग जाते हैं, डिजीज हो जाती है प्लांट्स को। और <coughs> सॉरी, और अगर मैं इंसानों की बात करूं तो इंसानों में भी फंगी की वजह से, फंगस की वजह से भी बहुत सारी बीमारियां हो जाती हैं। जैसे आपने देखा होगा कुछ लोग उम्र से पहले गंजे हो जाते हैं, है ना, आपने सुना होगा बाल नहीं चले, तो वो भी क्या होता है, फंगस की वजह से होता है। एक एथलीट फुट बीमारी होती है, वो भी फंगस की वजह से होती है, है ना। आपने रिंग वॉर्म सुना होगा, दांत खाज खुजली जिसको कहते हैं, वो भी किसकी वजह से होता है, फंगस की वजह से होती है, ठीक है। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा, जो व्हाइट स्पॉट पड़ते हैं, आपने कभी सरसों के खेत देखे होंगे, मस्टर्ड ऑयल जिससे बनता है, तो उनके जो पत्तियां होती हैं, लीव्स होती हैं, उन पे ना एक व्हाइट कलर की रस्ट हो जाती है, तो वो किसकी वजह से होती है, वो भी फंगस की वजह से होती है। तो उस फंगस का नाम आप लोगों को याद रखना है क्योंकि एग्जामिनर आपसे पूछता है, ठीक है। अब मैं नेक्स्ट स्लाइड पे चलता हूं, और नेक्स्ट स्लाइड पे क्या है कि अभी मैंने आप लोगों को बताया, पहले आप ये एनिमेशन देखिए एक बार, और मैं इधर जाता हूं, आप एक बार इस एनिमेशन को एक बार और देखिए गौर से। एक ब्रेड है, देखिए ये खराब हो गई है, इस पे फंगस लग गई है, और किस तरीके की फंगी दिखेगी अगर हम इसको देखेंगे, इस तरीके से दिखेगी, जहां पर ये हाइफे है, है ना, स्प्रोंगिया है, और ऊपर क्या है, स्पोर है। उम्मीद करता हूं आपने ये एनिमेशन देखा होगा, ज्यादा समझ में आया होगा। अच्छा, अगर मैं कुछ फंगीज की बात करूं तो फंगी जो होंगी कुछ यूनिसेलुलर होंगी, जिसमें ईस्ट एग्जाम्पल है, और ये बहुत पूछा जाता है। ये जो ईस्ट एग्जाम्पल है, ये एग्जाम्पल किसका है, यूनिसेलुलर फंगी का है, आपसे बहुत पूछा जाएगा। और पूछा क्या जाएगा आपसे, कई बार पूछा जाएगा ब्रेड किससे बनती है, और ब्रेड से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट आपसे पूछा जाएगा बियर, ठीक है। तो बियर किसकी बनती है, बियर और ब्रेड हो गई, ये बनती है ईस्ट की, जो आप लोगों को याद रखनी है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, ठीक है। आ रही बात समझ में? हाँ रजनी जी, वही मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ, डेली लाइफ में इसके यूज कहाँ होते हैं, आप सुनते रहिए, ठीक है। और ईस्ट क्या होगा, यूनिसेलुलर होगा। इसके अलावा आप यहां पर देख सकते हैं क्या फैक्ट लिखा हुआ है, you must have seen fungi on a moist bread and rotten fruits, जो फ्रूट्स सड़ जाते हैं, जैसे कि अभी मैंने इस एनिमेशन में आपको दिखाया भी था एक खराब हुई ब्रेड को, ठीक है। अच्छा, कुछ फंगी जो होती है उनकी वजह से डिजीज हो जाती हैं, यानी बीमारियां हो जाती हैं, जैसे प्लांट को बीमारी हो सकती है, है ना। गेहूं के खेत में आपने देखा होगा, अगर कभी देखा हो तो उसमें एक धब्बे से पड़ जाते हैं, तो ये किसकी वजह से होते हैं, ये होता है रस्ट, किसकी वजह से होगी, इसका कॉजिंग होगा प्यूक्सीनिया। क्या होगा, प्यूक्सीनिया, ये आप लोगों को याद रखना है। अच्छा, कुछ फंगस ऐसे हैं जिनमें एग्जाम्पल देख सकते हैं, पेनिसिलियम, ये कैसे यूज होंगे? ये एज अ एंटीबायोटिक दवाइयां बनाने में यूज होते हैं, यानी मेडिकल लाइन में भी यूज होते हैं। तो ये इनके यूजेस हैं और आपके एग्जाम में आते भी हैं। और अगर आपसे फंगी की स्टडी को पूछा जाए, जिस पर अभी हमने क्वेश्चन भी प्रैक्टिस किया है, तो वो क्या है? वो है माइकोलॉजी, अभी हम लोगों ने पढ़ा है, ठीक है। अब अगर मैं यूनिसेलुलर फंगी को हटा दूं, एक्सेप्ट ऑफ यूनिसेलुलर ईस्ट, तो कुछ फंगियों के ऊपर क्या पाए जाते हैं? फिलामेंट। उनके ऊपर क्या पाए जाते हैं? फिलामेंट पाए जाते हैं। जैसे चलिए अगर हम यहां पर एसिड में देखें तो आप यहां पर देख रहे होंगे ये एक ईस्ट है जो कि यूनिसेलुलर होता है, तो ये हो गया ईस्ट, ठीक है। उसके बाद मैंने आपको ये बताया था पीलियस, जो एक टोपी होती है, है ना, और ये चारों तरफ जो बाउंड्री होगी इस तरीके से एक सर्कुलर, उसको गिल्स कहते हैं, ये मैं आपको बता चुका हूं। इतना पोर्शन जो होता है स्टिप या स्टेम होता है, और नीचे की तरफ जो होता है ये होता है क्या? वुल्वा। ये मैंने अभी आपको इससे पहले वाले एसिड में दिखाया था। अब यहां पर ये जो आपको दिख रहा है, मैं इसको येलो कलर से आपको हाईलाइट करता हूं, ये जो आपको दिख रहा है ये, तो ये क्या हो जाएगा? हाइफा हो जाएगा। और जब हाइफे का एक नेटवर्क बनता है तो इसको क्या बोलते हैं? माइसीलियम बोलते हैं। ये आप लोगों को याद रखना है, आपसे एग्जामिनर पूछेगा, क्योंकि यहां पर जो क्वेश्चन बनते हैं वो माइसीलियम से भी क्वेश्चन बनता है। तो चलिए यहां पर कुछ फैक्ट देखते हैं, हमने क्या फैक्ट यहां पर मेंशन किए। अगर हम ईस्ट को छोड़ के बात करें तो बाकी की फंगी पे क्या होते हैं? फिलामेंट्स होते हैं, है ना। Fungi consist long thread like structure known as hypha, यानी फंगी के ऊपर जो धागा रूपी संरचना आपको दिख रही होती है, देखिए यहां पर क्या है, ये धागा रूपी संरचना है, थ्रेड लाइक है ना स्ट्रक्चर है, इनको हम क्या कहते हैं? हाइफा कहते हैं। और जब ये हाइफा बहुत सारे इकट्ठे हो जाते हैं, एक नेटवर्क बन जाता है, तो इसको क्या कहा जाता है? माइसीलियम। इट, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, आप लोगों को याद रखना है, ठीक है, माइसीलियम। उसके बाद जैसा कि मैंने आपको अभी शुरुआत में बताया था कि जो फंगी होते हैं ये हेटेरोट्रॉपिक होते हैं, यानी ये अपने खाना जो है दूसरों से लेते हैं, ये अपना खाना खुद नहीं बनाते, यानी इसका मतलब ये फोटोसिंथेसिस प्रोसेस को नहीं कर पाएंगे। तो क्या इनके पास क्लोरोफिल होगा? बिल्कुल नहीं होगा। तो देखिए मैंने यहाँ पे लिखा हुआ लैक ऑफ क्लोरोफिल, है ना, और ये फोटोसिंथेसिस नहीं करेंगे परफॉर्म, जैसा कि मैंने आप लोगों को समझाया था, ठीक है। अगर किसी भी बच्चे का कोई डाउट है तो वो मुझसे अभी पूछ सकता है, अभी तक जितना भी मैंने बताया है पूछ सकते हैं। अब यहां पर आप देख सकते हैं कि और भी फंगी पर कौन से क्वेश्चंस आते हैं। आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा ये जो फंगी है ये खाने को किस रूप में स्टोर करते हैं। तो जो फंगी होते हैं ये अपने खाने को ग्लाइकोजन रूप में स्टोर करते हैं, ये आप लोगों को याद रखना है, ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है।
ठीक, अब बात ये आती है कि ये जो फंगी होते हैं, अगर ये हेट्रोट्रॉपिक होते हैं, यानी ये खाने के लिए दूसरे पर निर्भर हैं, तो ये अपना खाना खुद तो बनाते नहीं होंगे। तो अगर ये अपना खाना खुद नहीं बनाते हैं तो फिर ये क्या करते हैं, तो मैं आप लोगों को बताऊंगा, ये होते हैं सेप्रोफाइट्स। सेप्रोफाइट्स का मतलब होता है मृतोपरजीवी, यानी जो मरे हुए पदार्थ को खाकर मतलब कि अपना जीवन यापन करें इस तरीके से। तो यहां पर यही मेंशन है, most fungi absorb soluble organic matter from dead substance. ठीक है, चाहे वो कोई वनस्पति हो या फिर कोई एनिमल हो, वहां से ये क्या करेंगे, अपने भोजन की पूर्ति करेंगे। ठीक है, fungi that depend on living plants and animals are called parasites. अब आपने यहां पर देखा कि जो फंगी होते हैं ये यूनिसेलुलर होते हैं, तो ईस्ट हो गए, और अगर ये अपना खाना नहीं बना रहे हैं तो ये सेप्रोफाइटिक भी हो गए और ये पैरासाइटिक भी हो गए। ठीक है, इसके अलावा ये जो दो पॉइंट आप देख रहे हैं ये आपके एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। कई बार आपके एग्जाम में पूछा गया है लाइकेन, पूछा जाता है कि लाइकेन का जो संबंध है, सहजीविता है, वो किसके साथ है। सहजीविता का मतलब एसोसिएशन किसके साथ करता है लाइकेन, तो ये करता है एल्गी और फंगी से। ये आप लोगों को याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद इतना समझ में आया तो फिर आता है माइकोरीजा। माइकोरीजा अगर इसका पूछा जाए, माइकोरहीजा का पूछा जाए तो आप क्या बोलेंगे, इसका एसोसिएशन किसके साथ है, फंगी और प्लांट रूट्स के साथ। तो ये दो पॉइंट आपके बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में आते हैं। देखिए प्रशांत ने आंसर भी किया है। अब यहां पर एक थ्री डी एसेट आप लोगों को दिख रहा होगा। इस थ्री डी एसेट में आप लोग देख सकते हैं कि ये जो एल्गल लेयर है वो ये है, एल्गल लेयर देखिए मेरे हाथ से दिख रहा है आप लोगों को, ठीक है। और ये जो है ये फंगल हाइफे हैं, ये क्योंकि ये धागे रूपी संरचना होती है। अच्छा, अगर मैं इसको आपको रोटेट करके इधर से दिखाऊं, ऐसे देख पा रहे हैं। अब इसका आप फ्रंट देखिए, इसका आप फ्रंट देखिए तो ये यहां पर क्या हो गया है ना, फंगी का सेल हो गया। और देखिए यहां पर जो है ये जो धागे निकलने हैं हाइफे हो गए, आप देख सकते हैं। तो साइड से ये ऐसा दिखेगा और फ्रंट से ये इस तरीके से दिखता है, ठीक है। इतना समझ में आ रहा है, ठीक है। अब बात आती है रिप्रोडक्शन की, कि जो फंगी है वो रिप्रोडक्शन कैसे करते हैं। तो ये रिप्रोडक्शन तीन तरीके से करते हैं। यहां पर पहला होगा वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन, ठीक है। वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन में क्या होगा, फ्रेगमेंटेशन आएगा, बडिंग आएगा और फिजन आएगा, ठीक है। अच्छा, ये जो रिप्रोडक्शन चैप्टर जब आप पढ़ेंगे, प्लांट सिस्टम मेरे से पढ़ेंगे, तब मैं आप लोगों को ये चीजें डिटेल में बताऊंगा कि फ्रेगमेंटेशन क्या होता है, बडिंग क्या होता है। वैसे आप लोग जानते भी होंगे बडिंग क्या होता है। आपने देखा होगा कि जैसे कोई पौधा है या कोई बहुत बड़ा तना है तो उसके साइड में से एक छोटा सा कली फूट जाती है, तो उसी को बडिंग कहते हैं। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन करते हैं। It happens by spores called <coughs> ठीक है, आप इसे देखिए, मैं यहां पर देख लेता हूं, कॉल्ड कॉन्डिया, फिर उसके बाद क्या है जूस, जू स्पोर्स, और लास्ट में है यहां पर आप देख सकते हैं स्पोरेंजियोफोर, स्पोरेंजियोफोर। तो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के ये तीन मेथड होते हैं जो ये लोग करते हैं, और ये है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। ये कैसे हैपन होता है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की अगर मैं बात करूं यहां पर, प्रशांत सेपरेशन तो यहां कहीं नहीं लिखा हुआ है मेरे प्यारे बच्चे। हाँ, तो जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है ये किस प्रोसेस से होता है? ये होता है ऊस्पोर्स और ऊस्पोर्स, एस्कोस्पोर्स और लास्ट में है बेसिडियोस्पोर्स। ठीक है, आपको क्या करना है फिलहाल के लिए नाम याद रखने हैं, क्योंकि एग्जाम में कैसे क्वेश्चन आएगा मैं आप लोगों को बता देता हूं। आपसे आएगा कि एक फंगी है जो कि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन कर रही है, तो बताइए इसके क्या मेथड हो सकते हैं। तो ऑप्शन एक ये दे देगा, एक ये दे देगा, एक दे देगा और एक ये दे देगा कॉन्डिया। तो आप आंसर बड़े आराम से लगाए आएंगे। ठीक है, इतना समझ में आ रहा है? तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि फंगी पे कुछ ज्यादा पढ़ने को होता नहीं है, बहुत ही छोटा सा ये कॉन्सेप्ट होता है। अब जैसे आप प्लांट किंगडम पढ़ेंगे नेक्स्ट क्लास में, एनिमल किंगडम पढ़ेंगे, एनिमल किंगडम के लिए तो दो क्लास की जरूरत पड़ेगी क्योंकि 11 तो फाइलम ही है, फिर कुछ क्लासेस हैं मैमल्स है ना, रेप्टाइल्स, तो उसके लिए तो दो क्लासेस चाहिए होती हैं। तो चलिए फंगी आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जितनी भी इंपॉर्टेंट थी वो सारे फैक्ट मैंने आप लोगों को बता दिए हैं। अब हम क्या करेंगे, अब हम कुछ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे। हम ये देखेंगे कि आज जो सर ने पढ़ाया है क्या हम इस पर बेस्ड अपने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस के आंसर कर पा रहे हैं। तो देखिए यहां पर बच्चों के जवाब भी आने शुरू हो गए, मैंने क्वेश्चन पढ़ा भी नहीं है। ईस्ट इज, तो ईस्ट क्या है? ईस्ट फंगी है, यूनिसेलुलर है, मैंने आप लोगों को बताई थी। तो यहां पर देखिए क्या आंसर हो जाएगा, यहां पर आपका आंसर बी हो जाएगा। ठीक है, यहां पर आपका आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। Yeast is a single celled eukaryotic microorganism and is a part of fungi kingdom. Yeast is found in nature as well as within the our body. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the most responsible factor for plant disease. ठीक है, बताना है आप लोगों को। प्लांट डिजीज का मतलब फ्लेक्स रस्ट हो गया, व्हाइट रस्ट हो गया, ब्लैक रस्ट हो गया, ठीक है, ये सब हो गया। तो क्या आंसर होगा इसका? फंगस है ऑप्शन में, बैक्टीरिया है, वायरस है, प्रोटोजोआ है। जल्दी से बताइए क्या आंसर होगा इसका, है ना। और जो बच्चे हमारे वीडियो को लाइक कर चुके हैं उन सभी को तहे दिल से धन्यवाद। और आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो के लिंक को ज्यादा से ज्यादा शेयर किया करिए। गुड इवनिंग अशोक जी, कैसे हैं आप? तो यहां पर आपका आंसर क्या हो जाएगा, फंगस हो जाएगा। गुड।
यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? फंगस होगा। तो देखिए एक्सप्लेनेशन है, fungi constitute the largest number of plant pathogens, ठीक है, जो रोग फैलाते हैं, are responsible a range of serious plant disease, ठीक है। नेक्स्ट है the kind of nutrition found in bread mould. जो ब्रेड होती है उसमें आप लोगों को बताना है किस तरीके का जो है न्यूट्रिशन फाउंड होगा, इसको देख के बताइए। तो पहला है पैरासाइटिक, दूसरा है ऑटोट्रॉपिक और फिर है सेप्रोफाइटिक और लास्ट है बोथ ए और सी। नहीं, पैरासाइटिक नहीं होगा। अभी मैंने आप लोगों को बताया था ब्रेड जो खराब होती है, याद करिए, और आपको बताया था जो फ्रूट्स रोटन हो जाते हैं, सड़ जाते हैं, मैंने आप लोगों को बताया था, तो वो किसकी वजह से थे? फंगी की वजह से थे। और फंगी जो होते हैं वो क्या होते हैं? मृतोपरजीवी होते हैं। बहुत ही कम केस में पैरासाइटिक होते हैं, मृतोपरजीवी होते हैं, यानी सेप्रोफाइटिक होते हैं। याद आ रहा है आप लोगों को? तो हमारा आंसर क्या होगा? हमारा आंसर सी होगा, ठीक है। ब्रेड मोल्ड की बात हो रही है यहां पर, तो देखिए यहां पे लिखा है saprophytes are the organism that get their food from dead and decaying organism. Okay, next question है, you are observing a non chlorophyllous eukaryotic organism with a chitinous cell wall under a microscope. You shall describe the organism as fungus, algae, alga जो है इसका प्लूरल होता है, प्रोटोजोआस या फिर बैक्टीरियम। बताइए क्या आंसर होगा इसका? तो अभी मैंने आप लोगों को बताया था कि जो फंगी होती है, फंगस होते हैं, उसमें क्लोरोफिल नहीं पाया जाएगा और ये यूरोकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स होते हैं, है ना, और इनकी सेल वॉल जो है काइटिन की बनी होती है, अभी हम लोगों ने एक्सप्लेन किया है। तो हमारा क्या आ जाएगा आंसर? ए हमारा सही आंसर हो जाएगा। धनंजय, प्रशांत, रजनी, सौरभ, आप लोगों के आंसर बिल्कुल करेक्ट आ रहे हैं, ठीक है, बिल्कुल सही कह रहे हैं विकास जी, बिल्कुल सही बात बोली आपने। तो यहां पर लिखा है ग्लाइकोप्रोटीन, देखिए ग्लाइकोप्रोटीन और पॉलीसैकेराइड क्या करेंगे? एल्गी सेल वॉल बनाएंगे, ठीक है, make up the algal cell wall, complex composite cell wall consist cellulose, है ना, fibres as well as substantial matrix polysaccharide as seen red, ठीक है। आइए आगे चलते हैं हम यहां पर। अब सुनिए, lichen is a composite combination of two organism. तो आपको बता रहा है लाइकेन जो है किसका एसोसिएशन से बना है। पहला ऑप्शन है फंगी ब्रायोफाइटा, दूसरा है फंगी फर्न, फिर है एल्गी एंड ब्रायोफाइटा और लास्ट है एल्गी एंड फंगी। जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या होगा।
बिल्कुल सही। तो इसका आंसर हम लोग यहां पर क्या लगाएंगे, डी। तो कितने बच्चों ने आंसर दिया है? विकास, धनंजय जी, उत्कर्ष, सुष्मिता जी ने और शिवम, और भी बच्चे इसका आंसर दिए हैं। तो lichen is a stable symbiotic connection between fungus and algae, जैसा कि आप लोग जानते हैं। अब यहां पर बात आ रही है the disease athlete foots is caused by, athlete foot disease. इसमें क्या होता है, एड़ियां और जो उंगली के पास के फिंगर्स के पास के जो जगह होती है वो फटने लगती हैं। तो बैक्टीरिया, फंगी, प्रोटोजोआ या फिर निमेटोडा, या निमेटोड भी बोल सकते हैं, एक ही बात है। क्या आंसर होगा जल्दी से बताइए। धनंजय कह रहे हैं नाइन, प्रशांत कह रहे हैं फंगी, रजनी शाह कह रहे हैं फंगी, बिल्कुल सही। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर फंगी बिल्कुल राइट होगा। विकास आपका भी आंसर सही है, शिवम मिश्रा आपका भी आंसर सही है। आइए एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। द सेम फंगस है ना, dermatophytes that cause ringworm and jock itch also cause athlete foot. The growth of organism is aided by damp socks, यानी अगर हम गंदे जूते पहन लें या मोजे वगैरह पहन लें, सॉक्स वगैरह पहन लें या कोई गीली जगह में चले जाएं तो एथलीट फुट की बीमारी होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन तो कई बार आपके एग्जाम में पूछा गया है कि पॉल्यूशन जिस इलाके में होगा वहां क्या नहीं उग सकता है। तो which of these things is a sign of atmospheric SO2 pollution, ठीक है, पफ बॉल्स, मशरूम्स, मोजेस या फिर लाइकेन। यानी ये समझ लीजिए अगर किसी क्षेत्र में, किसी एरिया में बहुत ज्यादा पॉल्यूशन है तो वहां पर लाइकेन नहीं ग्रो करेगा। तो डी आंसर होगा, धनंजय बिल्कुल सही कह रहे हैं, है ना। अगर कहीं पर भी एयर पॉल्यूशन है, if air is polluted with sulphur dioxide then lichen will die in that particular environment. I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। ओके, अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, आप यहां पर देख सकते हैं द फंगल डिजीज। एक बार मैं क्वेश्चन फिर से पढ़ता हूं। The fungal disease the black rust of wheat, black rust की बात हो रही है यहां पर, इज कॉज्ड बाय। तो पहला ऑप्शन यहां पर है, हम देखेंगे मेलेम्स्पोरा, मेलेम, सॉरी मैं माफ कीजिएगा, थोड़ा सा मैं इसको देखता हूं, मेलेम्सोरा लीनी, ठीक है, ये क्या होगा, ये फ्लेक्स रस्ट होगा, ये नहीं होगा आंसर। फिर उसके बाद क्या है, कैल्वी, कैल्वी स्पेस पोरपोरिया, ठीक है। तीसरा है प्यूक्सीनिया ग्रेमिनिस और लास्ट है आपका एल्बुगो कैंडिडा। बताइए क्या आंसर होगा इसका? थोड़े से वर्ड जो हैं वो गौर से देखने पड़ते हैं ना, तो पता चला गलत हो गया अपना आंसर। ठीक है, बताइए। तो आपका करेक्ट आंसर सी होगा बिल्कुल। कितने बच्चों ने इसका आंसर दिया है? रजनी ने, धनंजय ने, उत्कर्ष जी ने, बिल्कुल सही। देखिए मैं आप लोगों को बता देता हूं होता क्या है। यहां पर मैं एक पेन सेलेक्ट करके आपको थोड़ा सा समझा देता हूं। ठीक है, फंगस से ये बीमारी जो है ये सबसे ज्यादा आयरलैंड में होती है। कहां पर होगी, किस देश में होगी? आयरलैंड एक देश है, यहां पर सबसे ज्यादा होगी ये बीमारी होगी, आयरलैंड में सबसे ज्यादा पाई जाती है खेती में। ठीक है, और इसको जो बोला जाता है, इसको क्या बोला जाता है? ब्लैक रस्ट की बात हो रही है, इसको ब्लैक रस्ट नहीं बोला जाता, इसको बोला जाता है फ्लेक्स रस्ट। आप लोग याद रखिएगा, अगर मान लीजिए फ्लेक्स रस्ट, क्योंकि ये भी फंगी से ही होती है बीमारी, ये बीमारी भी फंगस से ही होती है, लेकिन इसको क्या बोला जाता है? इसको बोला जाता है फ्लेक्स रस्ट। इतनी बात समझ में आ रही है, फ्लेक्स रस्ट बोला जाता है। अच्छा, ये वाली आपने देखा होगा, कभी आपने गेहूं की बाली देखी है? वीट की एक बाली होती है, तो आपने देखा होगा जो वीट की बाली होती है वो इधर साइड से क्या होती है, ब्लैक पड़ जाती है, काली पड़ जाती है, देखा होगा आप लोगों ने। तो ये हो गया हमारा, तो इसको भी काट दीजिए। ये अब लास्ट में है हमारा क्या, एल्बुगो कैंडिडा। तो एल्बुगो कैंडिडा इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको हम बोल, लोग बोलते हैं व्हाइट रस्ट। यानी जो पत्तियां होंगी, जो सीरियल्स होते हैं, है ना, उनकी जब खेती हो रही होती है तो उनकी पत्तियों पे सफेद सफेद दिखने लगता है, तो ये व्हाइट रस्ट होता है। तो आपका करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए यहाँ पर? आपका करेक्ट आंसर यहाँ पर सी होना चाहिए। उम्मीद करता हूं समझ में आया होगा। सॉल्यूशन देख लेते हैं। Stem rust also known as black rust, एक नाम स्टेम रस्ट है, उसी को ब्लैक रस्ट भी कहते हैं। Is caused by the fungus, ठीक है, इस फंगस का नाम आप लोगों को याद रखना है, प्यूक्सीनिया ग्रामनिस, ठीक है। It infect wheat and other cereals across the growing region of the USA, ठीक है, मोस्टली यूएसए में होता है। चलिए ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन पढ़ते हैं। यहां पर है डेथ कैप की बात हो रहा है, डेथ एंजल है ना, इसकी बात हो रही है। तो डेथ कैप का बीमारी का एक नाम होता है अमानाइटा, या फिर इसको बीमारी को दूसरी बीमारी जो होती है वो होती है जैक ओ लैंटर्न मशरूम, ठीक है। एक्चुअली क्या होता है, इनसे बीमारी क्या होती है, इनसे मतलब कि समझ लीजिए कि आदमी, समझ रहे हैं ना मैं क्या कहना चाह रहा हूं, तो ईश्वर ना करे कभी इस तरीके से हो, तो नाम से पता चल रहा है डेथ एंजल, यानी कुछ खतरनाक चीज होगी। डेथ कैप नाम से पता चल रहा है, है ना। अमानाइटा तो खैर चलिए छोड़िए, इससे नहीं पता चला होगा, लेकिन बाकी के वर्ड से आपको इसका आंसर जरूर पता चल गया होगा, है ना, समझाने की जरूरत ही नहीं है। तो ये किस तरीके के मशरूम है आप लोगों को बताना है। तो पॉइजनस, एडिबल जिनको हम खा सकते हैं, नन ऑफ द अबव या फिर दोनों।
है ना। तो यहां पर आंसर क्या है, रजनी कह रहे हैं, विकास का आंसर सही है, उत्कर्ष का भी आंसर सही है, बिल्कुल बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं आप लोग। सॉल्यूशन आप लोग देख सकते हैं, अमानाइटा विरोसा और इसको डेथ एंजल, डेथ कैप भी बोल सकते हैं। ये पॉइजनस मशरूम होते हैं, ठीक है, यूरोप में सबसे ज्यादा उगते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है fungi can be stained with, ठीक है, तो यहां पर पहला ऑप्शन क्या है, यहां पर देख लेते हैं। तो पहला ऑप्शन है यहां पर सेफ्रेनिन, दूसरा है कॉटन ब्लू, फिर है ग्लिसरीन और फिर है लैक्टोफिनॉल। बताइए क्या आंसर होगा इसका। हाँ सौरभ, आपका आंसर बिल्कुल ठीक है, पुराने क्वेश्चन का आंसर दिया आपने बिल्कुल। सुधांशु सिंह बिल्कुल सही बोल रहे हैं, कॉटन ब्लू, ठीक है, कॉटन जो होगी उस पर यह दाग छोड़ सकता है। बात समझ में आ रही है? बिल्कुल। आइए इसको सबमिट करते हैं। Fungi can be stain with the cotton blue, this stain provide blue colour, है ना, और वो भी किस लिए, क्योंकि इसकी साइल वॉल जो होती है वो काइटिन की बनी होती है, इस वजह से ये रीजन होता है, ठीक है। आपने सुना होगा दाग अच्छे हैं, अगर आपके पास वॉशिंग पाउडर है तो दाग अच्छे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, fungi usually store the reserve mode material in the form of, यानी फंगी को अगर हमें स्टोर करना है, अभी मैंने आपको बताया था ना फंगी जब खाना स्टोर करता है तो कैसे करेगा, याद करिए मैंने फैक्ट आपको बताया था। तो स्टार्च, लिपिड, ग्लाइकोजन या फिर लास्ट में प्रोटीन। याद करिए अभी जब मैं आपको फैक्ट बता रहा था तो मैंने ये बात आप लोगों को बताई थी। बिल्कुल शिवम, रजनी, धनंजय बिल्कुल सही आंसर दे रहे हैं, और बाकी के बच्चे भी आंसर दें जल्दी से। ग्लाइकोजन। रईस खान आपका भी आंसर बिल्कुल ठीक है। तो ये है solution, the fungi are eukaryotic, ये यूरोकैरियोटिक होते हैं, which may exist in nature as either single and multicellular organism. Singular जो होते हैं, यूनिसेलुलर जो होते हैं वो ईस्ट होते हैं, उनका एग्जाम्पल, और मल्टी सेलुलर मशरूम हो गए। In the both at different point of life cycle. तो इस तरीके से हम लोगों ने किंगडम प्रोटिस्टा भी खत्म कर लिया, किंगडम मोनेरा भी खत्म कर लिया, और आज हमने Kingdom Fungi भी कवर कर लिया है, ठीक है। अब नेक्स्ट क्लास में हम किंगडम प्लांटे या फिर उसको आप प्लांट किंगडम भी बोल सकते हैं, एनिमल किंगडम को उससे नेक्स्ट क्लास में दो पार्ट में कवर करेंगे। देन फिर आप लोगों का बायोलॉजिकल किंगडम पूरी तरीके से फिनिश हो जाएगा। अब मैं आप लोगों को आज जितना पढ़ा चुका हूं उसकी एक समरी दिखाता हूं छोटी सी। मैं बोर्ड से हट जाऊंगा ताकि आप लोग आराम से इसके नोट कर सकें। वैसे भी आपको हम लोग टेलीग्राम ग्रुप में पीडीएफ देंगे, लेकिन अगर आप यहां से नोट करना चाहते हैं आप नोट कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने आपको बताया कि जो फंगी होती हैं ये यूरोकैरियोटिक होती हैं, नॉन मोटाइल होती है, नॉन वेस्कुलर होती हैं, यानी इनके पास जाइलम और फ्लोएम टिश्यू नहीं होंगे, हेट्रोट्रॉपिक होते हैं, खाने के लिए दूसरे पर डिपेंडेंट होते हैं। फंगी एयर में मिलेगी, वाटर में, सॉइल में, एनिमल और प्लांट्स में मिलेगी। कॉमन मशरूम जो होता है हम उसे खा सकते हैं, है ना। टूड स्टूल्स भी फंगी है। व्हाइट स्पॉट जो सरसों की खेती पे, यानी सरसों के जो पेड़ होते हैं, मस्टर्ड लीव्स होती हैं, वो किसकी वजह से होते हैं? पैरासाइटिक फंगी की वजह से होते हैं। सम यूनिसेलुलर फंगी के नाम की बात होए तो ईस्ट, ईस्ट यूनिसेलुलर फंगी होती है और ये ब्रेड और बियर को बनाने में काम आती हैं, है ना। आपने देखा होगा कुछ ब्रेड खराब हो जाती हैं तो वो किसकी वजह से होती हैं? फंगी की वजह से होती हैं। आपने देखा होगा कुछ फल सड़ जाते हैं तो वो किसकी वजह से सड़ जाते हैं? फंगी की वजह से। कुछ फंगी ऐसी होती हैं जिनसे डिजीज होता है प्लांट को, एनिमल को भी होता है, जैसे गेहूं की खेती पर हो जाए तो इसका एग्जाम्पल क्या है? प्यूक्सीनिया। मैंने इस पे आपको एक क्वेश्चन भी कराया है। कुछ फंगी जो होती हैं वो एंटीबायोटिक होती हैं, जैसे पेनिसिलियम हो गया, ठीक है, ठीक है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं, अगर मैं ईस्ट को छोड़ दूं तो बाकी की जो फंगी है जो मल्टी सेलुलर हैं वो उनके ऊपर क्या होंगे? फिलामेंट्स पाए जाएंगे, है ना। फंगी के ऊपर जो धागे लाइक संरचना होती है, थ्रेड लाइक संरचना होती है, उसको हम हाइफा कहते हैं और इसी हाइफे नेटवर्क को हम लोग क्या बोलते हैं? माइसलिन कहते हैं, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर मैं सेल वॉल की बात करूं तो फंगी की सेल वॉल काइटिन और पॉलीसैकेराइड की बनी होती है, है ना। लेकिन फंगी के पास क्लोरोफिल नहीं होता है, इसीलिए फोटोसिंथेटिक प्रोसेस को नहीं कर सकते हैं। इतना समझ में आया? ये सारे फैक्ट मैंने आज आप लोगों से डिस्कस किए हैं। चलिए आइए अब देखते हैं, फंगी को अगर खाना स्टोर करना होगा तो ग्लाइकोजन के रूप में करेगा। मोस्ट फंगी ऐसी होती है जो ऑर्गेनिक मैटर को खाकर अपना जीवन चलाते हैं, जैसे डेड सब्सटेंस होते हैं, इसीलिए इनको मृतोपरजीवी कहा जाता है, यानी सेप्रोफाइट्स कहा जाता है, ठीक है। फंगी जो है डिपेंड करते हैं लिविंग प्लांट्स और एनिमल्स पर। ऐसे फंगी जो कि एनिमल पर और प्लांट्स पर डिपेंडेंट होंगे उनको क्या कहा जाएगा? Parasitic fungi. बात समझ में आ रही है? जो दूसरों डेड, जैसे मान लीजिए कोई वनस्पति डेड है या कोई एनिमल डेड है, उसको खाकर अगर अपना भोजन बनाएंगे तो वो सेप्रोफाइटिक होंगे, लेकिन जो किसी एनिमल पर डिपेंड है या किसी प्लांट पर डिपेंड है वो पैरासाइटिक कहलाएंगे। फिर मैंने आपको लाइकेन के बारे में बताया, लाइकेन किसके एसोसिएशन से बनता है? एल्गी और फंगी के। फिर मैंने आपको लाइकेन के बाद मैंने आपको माइकोराइजा के बारे में बताया, माइकोराइजा किसके एसोसिएशन से बनेगा? फंगी और प्लांट रूट्स के। फिर मैंने आप लोगों को बताया कि जो रिप्रोडक्शन होता है फंगी में, वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन होता है, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। तो ये सारी बात आज की क्लास में हम लोगों ने पढ़ी है। तो इस तरीके से जो है ये चैप्टर जो है, अगर मैं बात करूं फंगी की, तो ये फिनिश होता है। सौरभ कुमार कह रहे हैं सर क्लास किस टाइम चालू होता है? सेवन पी एम पर चालू होता है और ये पर डे होता है सौरभ जी। तो ये हमारी क्लास आज फिनिश हो गई है, लेकिन अभी आप मेरे पीछे एक क्वेश्चन देख रहे हैं, ये आप लोगों का होमवर्क क्वेश्चन है। इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में, लाइव कमेंट में नहीं, इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में आपको इस क्वेश्चन का आंसर करना है, जो कि मैं चेक करूंगा। मैंने लास्ट क्वेश्चन के आंसर चेक किए थे जिसमें रजनी का आंसर था, उत्कर्ष का आंसर था, धनंजय का आंसर था।
इसी तरीके से और भी बच्चे अगर कमेंट में आंसर देंगे और उनका आंसर सही होगा तो मैं उस उनका नाम जो है क्लास में लेकर जरूर बुलाऊंगा, और मे बी अगर उनका आंसर गलत होता है तो मैं वहीं कमेंट में उसको सही आंसर बताऊंगा, एक्सप्लेनेशन भी दूंगा। ठीक है, तो चलिए आज की क्लास हम लोग यहीं पर फिनिश कर देते हैं। बस जाते जाते हम एक बात और करेंगे, छोटी सी बात, मन की बात। और वो मन की बात क्या है कि अगर आप लोग Embibe एप्लीकेशन यूज़ नहीं कर रहे हैं तो जल्दी से Embibe एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए प्ले स्टोर में जाकर, ठीक है, क्योंकि Embibe एप्लीकेशन पर आप लोगों को मिलने वाले हैं mock test, unlimited mock test, unlimited concept, e books, यानी बहुत कुछ आप लोगों के लिए है, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। इसके अलावा अगर आप लोग इस क्लास की पीडीएफ चाहते हैं तो आप लोग हमारा Telegram channel Embibe achieve defence exam join करिए, यहां पर आप लोगों को इस सेशन की पीडीएफ मिलेगी। इवन हमारे जो अदर सेशन भी चल रहे होते हैं उनकी भी पीडीएफ जो है इस ग्रुप में डाली जाती है। इसके अलावा हमारे जो टेलीग्राम ग्रुप है उस पर आप लोगों को बहुत सारी क्विजेस मिलेंगी। हर एक घंटे बाद जो है हम हमारी कोशिश रहती है कि हम आप लोगों को क्विजेस देते रहें और वो भी हर सब्जेक्ट की क्विजेस देते रहें। तो चलिए आज की क्लास यहीं पर फिनिश करते हैं। जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर। जल्दी से मुलाकात करते हैं नेक्स्ट सेशन में।
Keep imbibing. We believe in you.